हेलो फ्रेंड्स, Shree Knitting में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स देखिए, आज ये डबल कलर का पैटर्न बनाएंगे। ये देखिए बहुत ही सुंदर पैटर्न है और बहुत ही इजी है बनाना। इस वाले पैटर्न को आप किसी भी प्रोजेक्ट पर अप्लाई कर सकते हैं। इसको बनाने के लिए हमें इसमें फंदे डालने हैं थ्री के मल्टीप्लाई और टू फंदे एक्स्ट्रा। जब भी आप इसमें फंदे डालेंगे तो तीन तीन के जोड़ करके और दो फंदे ज़्यादा डाल लें। ये सिक्स रो का पैटर्न है, सिक्स रो ही इसमें बार बार रिपीट करनी है। टू रो इसमें बनानी है फर्स्ट कलर से जो हमारा बेस कलर है, और फोर रो हम बनाएंगे सेकंड कलर से। तो आइए मैं आपको यहीं से ही दिखाती हूँ ये हमें कैसे बनाना है। जैसे ये मैंने यहाँ से सिंपल बनाया हुआ है तो यहाँ से मैं ऐसे ही आपको बनाकर दिखाती हूँ। फ्रेंड्स अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले, जिससे आपको मेरी हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो ये है हमारी right side first row. First row हम जो हमारा फर्स्ट कलर है बेस कलर उसी से बनाएंगे। ये ऑरेंज कलर से ही हम पूरी सीधी बनाएंगे। फर्स्ट रो को हम पूरी सीधी बनाकर कंप्लीट कर लेते हैं। ये देखिए फर्स्ट रो हमारी कंप्लीट होगी। अब second row wrong side, second row को भी हम पूरा उल्टा बुनकर कंप्लीट करेंगे। ये रॉन्ग साइड से ऑरेंज कलर से ही जो हमारा बेस कलर है उससे ये पूरी उल्टी बुन लेंगे पूरी रो। ये सेकंड रो हमारी कंप्लीट होगी। अब थर्ड रो राइट साइड। अब ये देखिए थर्ड रो राइट साइड, यहाँ हम कलर चेंज करेंगे, जो हमारा सेकंड कलर है वो लगा लेंगे। तो ये है थर्ड रो। फर्स्ट फंदा हम सीधा बनाएंगे सेकंड कलर से इस तरीके से। अब ये धागा आगे की साइड कर लेंगे और एक फंदा स्लिप करेंगे इस तरीके से। अब दो फंदे हम सीधे बुनेंगे, एक दो। तो ये देखिए इस तरीके से आ जाएंगे। अब जो ये फंदा ये है जो हमने आगे किया था तो इसको इन तीन फंदों के ऊपर से इस तरीके से उतार लेंगे इस तरह। तो यही हमें पूरी रो में रिपीट करना है। फिर से ऐसे करेंगे, धागा आगे करेंगे, एक फंदा स्लिप करेंगे, फिर दो फंदे सीधे बुनेंगे, एक दो। फिर ये जो धागा ये ये वाला जिसको आगे करके बुना था तो ये वाला, ये फंदा इन तीन फंदों के ऊपर से उतार देंगे इस तरीके से। तो ये पूरी रो हमें ऐसे ही बनानी है। फिर से ऐसे धागा आगे करेंगे, एक फंदा स्लिप करेंगे, दो फंदे सीधे, एक, दो। फिर ये वाला फंदा जिससे हमें आगे किया था, फिर ये बुना था तो यहाँ पर हमारा ये ऐसे लपेटा सा आ जाएगा तो इससे ऐसे इन तीन फंदों के ऊपर से उतार लेंगे इस तरीके से। तो ये पूरी रो हमें इसी तरीके से बना लेंगे। अब ये लास्ट में एक फंदा बच गया, इसको हम सीधा बुन लेंगे। तो ये थर्ड रो हमारी कंप्लीट होगी। ये देखिए, आप देख सकते हैं इस तरीके से आ जाएगी। अब fourth row wrong side, fourth row को हम उल्टा बुनेंगे सेकंड कलर से ही। सभी फंदे इसमें इस तरीके से उल्टे बुनकर कंप्लीट कर लेंगे। ये फोर्थ रो मैंने पूरी उल्टी बुनकर कंप्लीट कर ली। अब फिफ्थ रो राइट साइड, ये भी हम सेकंड सेकंड कलर से ही बनाएँगे। बस इसमें फर्स्ट और सेकंड रो फर्स्ट कलर से बनेगी और थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ और सिक्स्थ ये रो हमारी सेकंड कलर से बनेगी। तो ये देखिए फर्स्ट फंदा सीधा बुन लेंगे। अब इसमें देखिए हमें क्या करना है, एक फंदा स्लिप करेंगे, दो फंदे सीधे बनाएँगे, एक, दो। तो ये देखिए तीन फंदे हो गए हमारे। ये हमारा एज स्टिच है और ये एक फंदा हमने उतार लिया और दो फंदे सीधे बुन लिए। अब इन तीनों फंदों को ये देखिए, ये वाला फंदा आगे की साइड से सिलाई में ले लेंगे लेफ्ट वाली में, और पीछे वाले दो फंदे उतार देंगे। अब फिर उसे वापस पीछे वाले दो फंदे पहले राइट वाली सिलाई में डाल लेंगे और फिर ये वाला फंदा इस तरीके से सीधा बना लेंगे इस तरह। तो फिर से ऐसे ही करेंगे, एक फंदा स्लिप करेंगे, दो फंदे सीधे बुनेंगे, एक, दो।
अब जो ये एक फंदा स्लिप किया था इसको लेफ्ट वाली सिलाई में डाल लेंगे ऐसे, और ये पीछे के दो फंदे उतार लेंगे। अब ये दो फंदे जो उतारे हैं इनको वापस राइट वाली सिलाई में डालेंगे ऐसे, और ये जो स्लिप किया हुआ फंदा इसको सीधा बुन लेंगे। इसी तरीके से पूरी रो बनाएंगे। फिर एक फंदा स्लिप करेंगे, दो फंदे सीधे बनाएंगे, एक दो, फिर से ऐसे ही करेंगे। ये स्लिप किया हुआ फंदा लेफ्ट वाली नीडल पर डाल लेंगे और दो फंदे उतार लेंगे। अब फिर वापस पहले दो फंदे ये राइट वाली नीडल पर डालेंगे और ये वाला फंदा स्लिप किया हुआ जो इसको सीधा बना लेंगे। तो इसी तरीके से पूरी रो बना लेंगे। ये देखिए सब फंदे बन गए। तो ये लास्ट वाला फंदा एक बच गया, इसको हम सीधा बना लेंगे। तो ये फिफ्थ रो हमारी कंप्लीट होगी राइट साइड से। अब सिक्स्थ रो रॉन्ग साइड, इसको भी हम पूरा उल्टा बुनकर कंप्लीट कर लेंगे। रॉन्ग साइड से हमें हर बार हर रो इसमें उल्टी बुननी है, कोई भी चेंज नहीं करना। राइट साइड से ही हम पैटर्न बनाएंगे बस। तो इसको पूरा उल्टा उल्टा बुनकर कंप्लीट कर लेते हैं।
ये देखिए सिक्स रो हमारी कंप्लीट होगी और ये हमारा पैटर्न बन के आ गया है। ये देखिए बहुत ही सुंदर पैटर्न बना है, आप देख सकते हैं। ये सिक्स रो ये हमें इसमें बार बार रिपीट करनी है और ये पूरा प्रोजेक्ट बनके तैयार हो जाएगा। ये आप किसी भी टू कलर का कॉम्बिनेशन करके बना सकते हैं। ये आप देख सकते हैं कितना सुंदर हमारा पैटर्न बन रहा है, ये देखिए, और बहुत ही अच्छा लगता है ये बनाकर। तो फ्रेंड्स आप भी इसको एक बार ज़रूर ट्राई करके देखना। फ्रेंड्स मेरी ये वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज़ लाइक व कमेंट करें और मेरी ऐसी ही नई नई वीडियो देखने के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.